डेली कनेडियन न्यूस बुलेटन इन हिंदी एंड उर्दू, अउनली अटाग टीवी मैं हूँ कौक फारू की सबसे पहले शामल करेंगे ये नीूस हैडलाइन कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन टूडू वो आने वाले दिनों में बरतानिया में नेटो की सत्तरवी सालग्रा में शिर्कत करेंगे कन्सरवेटिव पार्टी के रहनुमा इंडियो शियर से स्तीफे का मतालबा शियर कहते हैं कि वक्त अंदूरूनी सियासत का नहीं है आन्टेरियो हकूमत का इस्कूटर मन्सूबे का ऐलान वजीर ट्रांसपोर्ट का कहना है कि लोगों की जिन्दगी में आसानिया पैदा करना चाहते हैं नोवा स्कूचिया में शदीद बारिश और वर्फबारी मौमलाते जिन्दगी बुरी तरह मतासर हजारों लोग बिजली से महरूब हो गए अमरीकी सदर जौनल्ड ट्रम्प का अखवानिस्तान का चानक दौरा अमरीकी फौजियों और अखवानिस्तान के सदर अशववानी के साथ मुलाकात की तुर्क वजीरेखावजों ने फ्रांसी सी सदर इमानवल मैकरॉन पर दैशतगर तंजीम की मदद करने का अलसामाई कर दिया है हैटलाइंस आपने जौनी खबरों की तफसील शामल करेंगे स्प्रेक के बार है Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian immigration officer and a senior case analyst and I've served the Canadian Government for 16 years. I provide accurate assessment on every case and I'll be happy to assist you in making Canada your home For the past 26 years we have assisted professionals, business people, senior managers and the self-employed worldwide to relocate to Canada We can help you and loved ones back home live the Canadian dream Do it once, do it right Swami Kashi Guru Ji का कहना है कि वो आपकी तमान समस्याओं का हल जानते हैं Swami Kashi Guru Ji is a specialist in bringing back your loved ones He is specialized to sort out generation curses and any problem within 48 hours आपके depression, family, court problems और बेश्मार मसाइल के हलका दावा करते हैं Swami Kashi Guru Ji से राप्ता कीजिए 647-765-6311 647-765-6311 Address 565 Markham Road, Scarborough कुछ बात करेंगे नेटो की सित्तरवी सालगरा की तकरीब में कैनेटिन वजीर आजम माइंदा हफ़ते शिर्क्त करेंगे बानी में बरान की हैसियसे कैनेडा नेटो के आहम रुकुन समझा जाता है मजीद जानता है इस रिपोर्ट में कینیڈین वजीर आजम जस्टिन टूडू आने वाले दिनों में बरतानिया में नैटो की 70 सालगरा में शिर्कित करेंगे वजीर आजम आजम आफिस के मताबिक टूडू इस मौके पर कैनेदा के नैटो के साथ मिलकर काम करने और सिक्यूरिटी मौमलात और नैटो के साथ शराकतदारी को मजीद मजबूत करने के अजम का आयादा करेंगे इशलास में जंडे में दिफाव नैटो की कामियाबियों को जागर करने का मतारबा किया गया है जबके इस मौके पर काईदین इत्तहात को मजबूत बनाने और मस्तक्बिल में खतरात से निमटने पर तबादले ख्याल करेंगे जस्तिन टूडू की जानिफ से कहा गया है कि तनाजात की रोगठाम के लिए कोशिशें नैटो में खावतीन और मर्दों के करदार और एक महफूस दुनिया के लिए कैनेडा अपना करदार अदा करता रहेगा बानी मेंबरान की हैसे से कैनेडा नैटो का अहम रुकुन समझा चाता है कैनेडा से खबर शामल कर लेते हैं आपको बताएं कैनेडा के कंजवेटिफ पार्टि के रहनुमा एंड्रियो शेर उनके स्तीफे के मतालबों की तबदीली की उमीद कर रहे हैं जबकि उनकी जमात के मतादे नमाइंदे उनसे खायादत छोड़ने का मतालबा कर रहे हैं मजीद एहवाल इस रिपोर्ट में कैनेडा के कंजवेटिफ पार्टि के रहनुमा एंड्रियो शेर उनके स्तीफे के मतालबों की तबदीली की उमीद कर रहे हैं जबकि उनकी जमात के मतादे नमाइंदे उनसे खायादत छोड़ने का मतालबा कर रहे हैं एंड्यो शेर ने पालिमान में अपने एवान नमाइंदेगान का ऐलान कर दिया है इस मौके पर शेर ने ओहदा ना छोड़ने का एरादा जाहर किया उनका कहना था कि हम कैनेडियन के लिए लड़ रहे हैं जिन्होंने हमें मुन्तखिब किया केनेडियन सूबे ऑन्टेरियो की वजीर ट्रांसपोर्ट की जानिप से ऐलान किया गया है कि सूबे में जनवरी के आगाज से बर्की स्कूटर चलाने की जाज़त दे दी जाएगी जाएगी इस पांस साला पाइलेट प्रोग्राम के तहर 16 साल से जाएद अमर के अफराद स्क सकेंगे ऑन्टेरियो में सरको पर ऐसा स्कूटर नजराना कोई मामूली बात नहीं है लेकिन इस पर सवार होना गेर कानूनी था क्योंकि वो सरकारी हिपाज़त के मायार पर पूरा नहीं उतरते ताहम वजीर बराइट ट्रांसपोर्ट कैरोलीन मॉलरोने ने कहा है कि अब ये तब्दील होने वाला है ऑन्टेरियो का इसकूटर मनसुबा कारूबारों को वस्त देने मुकामी मुएशित को खुशाल बनाने और लोगों को बहतर जिंदगी गुजारने के लिए मजीद मुआख़ पेश करेगा इसकूटर में घंटी या हौरन लगाना नासमी होगा और ड्रावर हेलमिट इस्तमाल करेंगे प्रोग्राम के तहस सेफटी की सूरते हाल को जाटा जाएगा और ऑन्टेरियो का इसकूटर सिस्टम बाइक शियर टॉरन्टो की तरह काम करेगा जिसे एक एप के जरिये इस्तमाल किया जाएगा नोवा स्कोचिया में शदीद बारिश और वर्फबारी के सबब 38,000 से जाएद अफराद बिजली से महरूम हो गए जिसमें हैली फैक्ट, इस्टिन शोर और न्यू रोस एरिया के लाख के शामल है नोवा स्कोचिया में शदीद बारिश और वर्फबारी के सबब मौमलात इस जिन्दगी बुरी तरह मतासिर होकर रह गए है 38,000 से जाएद अफराद बिजली से महरूम हो गए जिसमें हैली फैक्ट, इस्टिन शोर और न्यू रोस एरिया के लाख के शामल है महक में मौसमियात के मताबक शदीद बारिश और वर्फबारी का सिलसला मजीद दो रोस तक जारी रहेगा जबके हफ़ते के रोस 20 सेंटी मीटर तक बर फड़ सकती है बिग ऑड़ामियर फ्लीट का चानग दोरा किया जहां। उन्हों ने अमरीकी फॉचे और अखवانستान के सदर अश्रफगानी के साथ मुलाकार की इस मौके पर सदर ट्रॉम्प का कहना था कि तालिबान के साथ अमन मुजाकरा ज़ारी हैं और मुहाइते के लिए बाचीत कर रहे हैं अमरीकी सदर ने कहा कि तालिबान भी जंग बंदी मुहाइदा चाहते हैं और अब वो भी समझते हैं कि मसला इसी तरह हल होगा सदर ट्रॉम्प ने कहा कि अगवानिस्तान में अमरीकी फौजों की तादा 13,000 से कम करके 8,600 करने का मनसूबा है अमरीकी सदर का तैयारा जमरात की शाम जब बिग्राम एर फीड पर उतरा तो उनके हमरा वाइट हाउस के कामी सलामती मुशीर रॉबर्ट और ब्राइन और सेकेटरी सर्विस एजिंट्स के हलकारों का मुक्तसर गुरूप भी था वाज़ रहे कि अमरीकी सदर बनने के बाद डॉनल्ड टरम्प का अगवानिस्तान का ये पहला दौरा है इस मौके पर सदर डॉनल्ड टरम्प ने अगवानिस्तान के सदर अशगवनी से भी मुलाकात की और अमरीकी फौजों के साथ इडिनर भी किया उन्होंने वहां तायोनात अमरीकी फौजों के साथ बात चीती और तसावीर भी किछवाई कुछ बात कर लेते हैं तुर्क वजीर खारजा का कहना है कि फ्रांसी सी सदर दैशतगर तंजीम को अपना इतिहादी कहेंगे तो फिर कुछ नहीं कहा जा सकता मजीज चानते हैं सिपोर्ट में अमान वेल मैकरोन पर दैशतगर तंजीम की मदद करने का जामाइद कर दिया है तुर्क वजीर खारजा ने पालिमान में सहाफियों से गुफटगू में कहा कि फ्रांसी सी सदर मैकरोन दैशतगर तंजीम को स्पोंसर कर रहे हैं उनका कहना था कि फ्रांसीसी सदर दैश्टगर्ट तंजीम को अपना इत्तिहादी कहेंगे तो फिर कुछ नहीं कहा जा सकता तुर्क वजीरे खार जोने कहा कि सदर मैकरॉन यॉरप के लीडर बनना चाहते थे मगर वो नाकाम हो गए है वाज़ रहे कि फ्रांसीसी सदर ने गुजशना माँ पैरिस में कुर्दों के मुसल्ला बागी गुरुब सिरीन डेमोकरेट फोर्स की तर्जमान से मुजाकरात किये थे जिस पर तुर्की ने नाराज़गी का इजहार किया था इसे के साथ ही टेक टीवी के पाकस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही मजीद ख़बरों और आप देश के लिए देखते रहिए टेक टीवी